नमस्कार दोस्तों, Pahadiayurvedic में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज मैं फिर आप लोगों के सामने बड़ा अरंडी का पेड़ लेकर आया हूँ, पौधा लेकर आया हूँ, वृक्ष लेकर आया हूँ, देख लीजिए। तो दोस्तों, आज मैं इसी के फ़ायदे के बारे में आपको बताऊंगा। तो दोस्तों, अरंडी का पौधा जो है बहुत ही नरम मुलायम होता है, जरा से जोर लगाने पर टूट जाता है और यह पौधा भारत के हर हिस्से में देखा गया है, मिलता है, उत्पन्न होता है बरसात के दिनों में अपने आप। दोस्तों, जो छोटा एरंडी का पौधा होता है वो उसके पत्ते छोटे छोटे होते हैं और जो बड़ा एरंडी होता है उसके पत्ते बड़े बड़े होते हैं। पत्ते तो बड़े बड़े होते ही हैं, इसके बीज भी बहुत बड़े बड़े और मोटे मोटे होते हैं। तो दोस्तों, मैं उम्मीद करता हूं आप इस पौधे को पहचान चुके होंगे। तो आओ चलो अब इसके फ़ायदे के बारे में बात करें कि यह हमारे शरीर के लिए कितना फ़ायदेमंद है। दोस्तों, अगर शरीर में कहीं भी मार लग गया है, चोट मोच या दर्द है, तो उस दर्द के स्थान पर इस एरंडी के पत्ते में सरसों का तेल लगाकर सेंक कर आग में गरमाकर बांधने से दर्द में आराम मिलता है। दोस्तों, हाइड्रोसील होने पर आप बैगन को पीसकर बिल्कुल चटनी बना लीजिए और उस चटनी में सरसों का तेल डालकर उसे आग में भून दीजिए। भूनने के बाद इस एरंडल के पत्ते पे बैगन का चटनी रख कर और अंडकोश पे बांधने से हाइड्रोसील का सूजन उतरता है, हाइड्रोसील में आराम मिलता है, हाइड्रोसील का पानी सूखने लगता है। दोस्तों, यह एरंडी का पत्तों का रस, दोस्तों दोस्तों इस एरंडल के पत्तों का रस लिकोरिया रोग में भी काफ़ी फायदेमंद होता है। स्त्रियों को होने वाला रोग होता है लिकोरिया, सफ़ेद पानी की शिकायत में आप करीबन 10 एम एल इसके रस निकाल कर छाछ या माठा के साथ पिलाने से स्त्रियों का लिकोरिया रोग ठीक होता है। इतना इतना फायदेमंद होता है यह एरंडिल का, अरंडी का पत्ता। दोस्तों, इस अरंडल को, अरंडी को कोलेस्ट्रॉल भी कहते हैं और इसके बीज से निकलने वाला तेल मार्केट में मिलता है जिसे कोलेस्ट्रॉल ऑयल कहते हैं या फिर अरंडी का तेल कहते हैं। और दोस्तों, इसे अलग एक भाषा में रेण का पेड़ भी कहा जाता है उत्तर प्रदेश में। तो दोस्तों, इसके कोमल कोमल पत्तों का रस पीने से पीलिया रोग भी दूर होता है, ठीक होता है। अगर किसी को पीलिया रोग है तो सुबह सुबह बासी मुंह यानी कुछ न खाए, खाली पेट इस पत्तों का रस निकाल लीजिए करीबन 20 एम एल और 50 ग्राम दही में मिलाकर सुबह सुबह खाने से पीलिया रोग 5-6 दिन के अंदर ठीक हो जाता है। इतना फ़ायदेमंद होता है दोस्तों यह एरंडिल का पत्ता।
और जलांधर रोग में भी काफ़ी फ़ायदेमंद होता है। जलांधर रोग किसे कहते हैं वो जान लीजिए। जैसे कि पेटों में पानी का भर जाना तो पेट में अगर पानी भर जाता है तो भी इसका रस आप छाछ, दही, माठा के साथ सेवन करते हैं तो बहुत जल्दी फ़ायदा होगा। और हाँ दोस्तों, इस पौधे से निकलने वाला बीज बीज तो अभी लगा हुआ नहीं है, बरसात का मौसम है, अभी यह नया बीज तो अभी लगा हुआ नहीं है, बरसात का मौसम है, अभी यह नया पौधा है, मगर जब इसमें बीज लगेंगे तो उस बीज का तेल गठिया वात में मसाज करने से फ़ायदा होता है, दर्द में आराम मिलता है। इसके बीज के तेल इतना फ़ायदेमंद और गर्म होता है। और दोस्तों, अगर किसी को कब्ज हो तो कब्ज रोग में भी इसके बीज से निकलने वाला तेल करीबन 20 एमएल दूध मिलाकर पीने से कब्ज रोग टूटता है, कब्ज रोग ठीक हो जाता है, इतना फ़ायदेमंद होता है इसके बीज का तेल। दोस्तों, इसके बीज के तेल से मसाज करने से नस मजबूत होता है, नसों में ताकत आता है। दोस्तों दोस्तों, इसके बीज के तेल से मसाज करने से चेहरे में चमक आता है, क्योंकि इसके बीज के अंदर विटामिन ई की मात्रा भरपूर होता है। अगर किसी का बाल उड़ रहा है, झड़ रहा है तो भी आप इसके बीज का तेल अगर बालों में लगाते हैं तो बाल का जड़ मजबूत होगा, बाल चमकदार होगा, बालों में होने वाले हर एक बीमारी नष्ट होंगे और बाल मजबूत और मोटे लंबे लंबे होंगे। इतना फ़ायदेमंद होता है दोस्तों इसके बीजों का तेल। दोस्तों, इस एरंडल के बीज को पत्थर के सिल में पीस कर फटे हुए एड़ी पर लेप करने से फटा हुआ एड़ी बिल्कुल सॉफ्ट हो जाता है, चिकना हो जाता है। इतना फ़ायदेमंद होता है इसके बीज का रस, बीज का तेल। तो देख लीजिए, पहचान लीजिए दोस्तों, बहुत ही नामचीन यह आयुर्वेदिक औषधि है जो हजारों सालों से आयुर्वेद की दुनिया में तहलका मचाया हुआ है। तो चलो दोस्तों, आज की महत्वपूर्ण जानकारी हम यहीं समाप्त करते हैं। अगर हमारी जानकारी फ़ायदेमंद हो तो हमारे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। नमस्कार दोस्तों, Pahadi ayurvedic.